आज की इस वीडियो में हम आप सभी को बिल्कुल लाइव प्रूफ के साथ दिखाएंगे कि बोर्ड एग्जाम की कॉपी कैसे चेक होती है, Examiner आपके कॉपी में क्या देखकर आपको नंबर देते हैं और क्या देखकर नंबर कट कर लेते हैं, और कभी-कभी तो स्टूडेंट को फेल भी कर देते हैं। तो यहाँ पे हम आप सभी को बिल्कुल लाइव प्रूफ के साथ दिखा रहे हैं कि कैसे कैसे Examiner कॉपी आपके चेक कर रहे हैं और क्या देखकर ज़्यादा नंबर दे रहे हैं और क्या देखकर नंबर कम दे रहे हैं। अगर आप लोग एग्जाम कॉपी में पैसे रखे हैं तो आपको नंबर मिल रहे हैं या नहीं, अगर मिल रहे हैं तो कितना मिल रहे हैं, सब कुछ इस वीडियो में आप सभी को बिल्कुल लाइव प्रूफ के साथ दिखाने वाले हैं। आप ध्यान से वीडियो को देखिए और समझने की कोशिश कीजिए। Examiner जब भी आपके कॉपी चेक करते हैं तो मात्र तीन चीज देखकर नंबर देते हैं। जी हाँ, मात्र तीन चीज देखते हैं और आपको नंबर देते चले जाते हैं, देते चले जाते हैं। अगर आप लोग अपनी एग्जाम कॉपी में ये तीन चीज किए रहेंगे तो आपको फुल मार्क देंगे, आपका नंबर बिल्कुल भी कट नहीं करेंगे। बट आपको अपनी एग्जाम कॉपी में ये तीन चीज करना है। नंबर वन, आपको अपनी एग्जाम कॉपी में ज्यादा कट क्रॉस नहीं करना है। अगर आपका हैंडराइटिंग खराब है तो आपको ज्यादा से ज्यादा कोशिश करना है वन से थ्री पेज तक साफ साफ लिखने की, कुछ इस तरीके से। इस बंदे का आप सभी देख रहे हैं उतना भी हैंडराइटिंग अच्छा नहीं है, लेकिन इन्होंने साफ साफ लिखा है तो देखने में अच्छा लग रहा है। Examiner इनसे खुश हो जाएंगे, इनसे इम्प्रेस हो जाएंगे और इनका नंबर बिल्कुल भी कट नहीं करेंगे। तो आपको जो क्वेश्चन का आंसर अच्छे से आता है कॉपी के पहला पेज में उसी को लिखें, ठीक है। कोशिश करें सही सही साफ साफ लिखने की, क्योंकि first impression is last impression. और हाँ, बाय चांस कोई शब्द गलती हो जाए तो अगर ज़्यादा शब्दों के बीच में गलती हुए हैं, मतलब कि भीड़ में कोई वर्ड गलती हुए हैं, तो उसे कुछ नहीं करना भाई, छोड़ देना है, जैसे है वैसे रहने देना है, क्योंकि Examiner उतना भी ध्यान से कॉपी चेक नहीं करते हैं। लेकिन अगर शुरुआत में या लास्ट में कहीं पे गलती हुए हैं कोई वर्ड, तो आपको सिर्फ इस तरह से कट करना है, सिर्फ और सिर्फ इस तरह से कट करना है, ना कि ज़्यादा ओवर राइटिंग करके हैंड राइटिंग खराब कर लेना है, ठीक है। ओवर राइटिंग आपको नहीं करना है। नंबर टू, अगर आपको जो क्वेश्चन का आंसर कुछ भी नहीं आता तो आप उसे क्या करते हैं भाई, आप उसे छोड़ देते हैं। बट आपको छोड़ना नहीं है, क्योंकि छोड़ेंगे तो कुछ भी नंबर नहीं मिलेंगे। तो आपको उसी क्वेश्चन से रिलेट मिलता जुलता कुछ गलती सलती या किसी दूसरे क्वेश्चन का आंसर या फिर उसी क्वेश्चन के चैप्टर से आपको जो भी आंसर याद है, जो भी प्रश्न का याद है, उसे वहां पे लिख देना है, लेकिन खाली नहीं छोड़ना है। Because Examiner खुद कहता है कि बच्चे की कॉपी सफ़ेद खाली नहीं होनी चाहिए, उसमें कुछ ना कुछ लिखी होनी चाहिए जिससे कि मुझे भी नंबर देने में बने, ठीक है ना। लेकिन ध्यान रहे कि ये काम आपको जो है ना, मतलब कि जो आप गलती सलती लिखेंगे या किसी दूसरे प्रश्न का आंसर लिखेंगे या उसी चैप्टर के क्वेश्चन का आंसर लिखेंगे, तो ये कॉपी के शुरुआती एक से पाँच पेज तक नहीं लिखना है, ठीक है। जो भी लिखना है पाँच पेज के बाद ही लिखना है, ठीक है। नंबर थ्री, अगर आप लोग कॉपी में कुछ फालतू शब्द लिख देते हैं, जैसे कि गाना हो, शायरी हो, लव स्टोरी हो, इमोशनल बातें लिख देते हैं, बहुत से स्टूडेंट इमोशनल बातें लिख देते हैं, दुख भरी कहानी, दर्द भरी कहानी लिख देते हैं। तो ये सब अगर आप लिखेंगे तो ये सब लिखने का कोई फ़ायदा नहीं है, नंबर नहीं मिलते हैं। लेकिन हाँ, अगर आप चाहते हैं कि हमको नंबर मिले तो हम सभी विषय में पास होने की ट्रिक बता दिए हैं। वो ट्रिक सभी स्टूडेंट एग्जाम में लगाते हैं और पास हो जाते हैं अच्छे नंबर से। तो अगर आपको भी पास होना है, मतलब फेल से बचना है, तो ये ट्रिक लगा लीजिएगा। कमेंट में हम लिंक वहाँ पे पिन कर दिए हैं और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दिए हैं। और हाँ, कॉपी में पैसे बिल्कुल नहीं होने चाहिए भाई, बिल्कुल नहीं होनी चाहिए।